नमस्कार बहुत बहुत स्वागा थे आप सब कहा देख रहे हैं जोत जिराहट के कम एश्ट्रो एक्सपेरिमेंट दोलों कारक्रमों का कॉम्बो पाइक शनी से दोस्ती करोगे कैसे बनाएं शनी देव को दोस्त शनी देव आपकी दोस्ती क्या एक्सेप्ट करेंगे शनी देव को दोस्त बनाने से क्या ग्या फाइदा होगा क्या आश शनिदेव को दोस्त बनाना इतना आसान है ऐसे तमाम प्रश्णों का उत्तर लेकर के हाजिर हूं है आपका आश्टो फ्रेंड संतो संतोशे चलिए सुरवात करते हैं इसके कारिकरम की जानकारी फटा फट अंदाज में दे देते हैं कि आप 11 से 17 सितव बर गयाजी में पिंडदान का लाब ले सकते हैं पित्र तरपन का लाब ले सकते हैं भागिदार हो सकते हैं क्या करना है कैसे करना है इसके लिए जो नंबर आपको नीचे फ्लैश हो रहे हैं उन पर वाटसप कर दीजेगा पिंडदान 2020 करके शनी कुंडली के करता धरता और जीवन में 19 प्रतिशत की हिस्सेदारी के साथ बैठे है मैंने आप लोगों से पहले कहा था कि हमने ग्रहों का प्रतिशतता में वरगी करन किया है तो कौन सा ग्रह कितना असर करता उसकी महादशा को ही उसकी प्रतिशतता मालनी आ जाए तो अकुरेट निकलता है संपूर्ण जीवन का 19 प्रतिशत हिस्सा शनिदेव के पास उपस्तित है विद्दमान है उसके वो मालिक है करता धरता है जब इनकी दशा आती है उसमें वो ज़्यादा अगच्क्यूट करते हैं अधरवाइज अंतर दशाओं में अपना फल देते रहते हैं गोचर के साथ मिक्स होगर के जाहिर सी बात है डंडा अधिकारी हैं तो लोग इनसे डरते भी हैं बहुत स्वाभाविक है ऐसे में आपके अश्टो फ्रेंड ने इस विशे पर विचार किया कि अगर शनी देव से यारी हो जाए दोस्ती हो जाए सनी देव सनी नामक ग्रह शनी का अंश हमारे लिए सकरात्मक हो जाए दोस्त इंदी सेंस वाट सकरात्मक दोस्त हमारे लिए जो अच्छी चीज है सोचें हमें परिशान न करें हमें तबाह न करें हमें बरबाद न करें तो आप करना चाहेंगे शनिदेव से दोस्ती चलिए हम बताएंगे आपको कैसे शनिदेव से हम दोस्ती करें एक बड़ा नेचुरल सा रीजन है बहुत प्रागृतिक सा रीजन है कि हम अपने जीवन में दोस्त जरूर चाहते है जो हमारे लिए मददगार हो हर छेत्र में ऐसी हमारी एक धारणा होती है आपकी भी है? हमारी भी है अब जिससे हमें सबसे ज़्यादा डर लगे अगर वही हमारा दोस्त हो जाए तो हम तो निडर हो गए हम बहुत अच्छा भई समहाल लेगा क्या भाव रहता है? समहाल लेगा यार जड़ा देख ले न कहते हैं कि नहीं कहते दोस्त से यार थोड़ा सा कहीं जा रहे हैं पड़ोसी दोस्त है उसको आपने सौप दिया परिवार सौप दिया बहुत सारे ऐसे एक्जामपल मिलेंगे तो हम हर कोई एक दोस्त की एहमियत समझगे और उस पे दंडा अधिकारी ही आपका दोस्त हो जाए मतलब समझे कितनी बड़ी बात है तो आज हम आपको एक प्रियोग ऐसा बताएंगे जो शनी देव से आपकी दोस्ती करा देगा आप दोनों फ्रेंड बन जाएंगे कितनी बड़ी बात है आपकी कुंडली का मकर और कुम्भ बैलेंस हो गया कितनी बड़ी बात है मतलब सोचिए आप आपको बहुत स्ट्रॉंग फील के साथ यह उपाय करना है बहुत स्ट्रॉंग फील के साथ दोस्त से या किसी से दोस्ती करने के लिए हमें क्या करना होता है उसके प्रिय विचारों को इंप्लिमेंट करना पड़ता जो पसंद करें जैसे माली जे कि हमारे दोस्त को गुलाब जामुन पसंद है हमें गुलाब जामुन परुस्तना पड़ेगा वो खुश होगा, खुश होगा तो समर्पित होगा तो यहां इस बात को समझना बहुत अनिवार है सनिदेव से दोस्ती के लिए कि सनिदेव को क्या पसंद है तो भाईया सनिदेव से दोस्ती करने की पहली अरहता जो है पहली eligibility जो है पहली जो वांचित गुण है योग्यता है फर्स्ट योग्यता है आप किसी का हरदय ना दुखाईए सबसे बड़ी खुशी शनिदेव को इसी से होती है कि आप किसी का दिल ना दुखाईए आप दोस्ती के लिए समझ लीजिए कि 50 प्रतुषत सीड़ियां चड़ गए ठीक किसी का दिल ना दुखाईए यहाँ आप condition हो इनी सकता कुछ फुल स्टॉफ है यहाँ पर आप यह नहीं कही सकते हैं कि फलनवा हम में गरियाइस तम चड़ बैठे नहीं आप पूछेंगे कब तक निन्यान पे तक आप तो एक के में चड़ बैठते हैं ओकर हिम्मत कई से होई कि हमरे सामने आख तरी रेक हैं मतलब यह हुआ आप शहनशील हो गंभीर हो शान्त हो शरल हो जो गहरा है वही शनी है क्या जो गहरा है वही शनी है जो समुद्र है वही शनी है तो गुण देखिए गुण देखिए तो पहली योग्यता अगर आपने ये पार कर लिया तो आप मेरे ख्यासे 50% सीड़ी शनी की दोस्ती की तरफ बढ़ गई शनी देखिए हाथ फैला के वेट कर रहे हैं बस ये योग्यता विक्सित करिए दोस्ती के लिए ये अलेजिबिल्टी है पहली बता दिया नंबर तो हराम का ना खाईए दूसरी योग्यता पचास हो चुका था सहनशिल्टा में आपकी वज़े से किसी का दिल न दुखिए पहली योग्यता थी किसी का दिल न दुखिए मतलब यहां फुल स्टॉप है यहां कुछ एक्स्क्यूज नहीं चलता आप माफ करते चलें आप आपके अंदर बहुत बड़ा गुन विक्सित हो जाएगा अहुत बड़ा गुन अलब समझे सनी तुला का मिल गया पचास प्रश्चत है यह देठा नंबर दो हराम का नहीं खाना है जो हक का है जो आपके पसीने का है पस उतना पत्थर बेच के मत खाईएगा हराम का है मैं बोलता हूं मेरे पास तरक है आप कंसलिटेंसी का फीस सवा लाख रखो न पत्थर बेचते हो आप कुछ भी आलोचना हमारी कर सकते हैं आई डोन्ट केर लेकिन पत्थर बेच करके जो उत्शी हराम की खाता है पसीने की नहीं मेहनत की नहीं मेहनत की क्या है जो फीस है परामर्श शुल्क बस तो हराम का नहीं खाना है सुविधा सुल्क नहीं जो लोग घूस लेते हैं जो लोग तनुखाप आ रहे हैं पैसादो तब ड्राइविंग लाइसंस बने गारे भी होगा मतलब दुनिया जानती है इसमें कोई हम हराम का किसे कहते हैं शनी को बिलकुल नहीं पसंद है इसको मैं 20 अंक देता हूँ पचास बीस सत्तर नमबर तीन ये तीसरा कदम लाश्ट है तीसरा कदम लाश्ट है शनी की दोस्ती के लिए शनी देव यहां हाथ रखे हैं बस पकड़ लेना है तीसरा कदम चल लीजिएगा तीस नमबर इसको मिलेगा पचास पहला हो गया सहनसेल माफ करना आपकी वज़े से कोई किसी का दिल न दुखे नमबर दूसरा कदम था हराम का नहीं खाना है घूस नहीं खाना है अपने पसीने की कमाई खानी है अपने पसीने की कमाई में शनी की खुशी देखनी है बीसंग किसको दिया और लाश्ट नमबर तीन तीस प्रतिशत अंकों के साथ तीसरा कदम बढ़ाने में जब बिल्गुल आप शनिदेव के करीब पहुँच जाएंगे वो कदम है क्या व्रिद्ध और रोगियों की सेवा रोग शनी है पीडित शनी है रिलाक्स कर दिया सेवा कर दिया जो छमता आपकी हो आप प्रण कर लिजे हर महीने एक विक्ति की आप इलाज में मदद कर देंगे जो जरूरत मंद है शंगर्प कर लिजे हो गई दोस्ती मिलेगा क्या क्यों करें शनीदेव से दोस्ती जीवन का 19 प्रतिशत एचिवमेंट आप तुरंत रिजर्व कर लिए वो 19 परसंट एचिवमेंट क्या हो सकता है क्लास में टॉप करना आई एस अधिकारी बन जाना मेटिकल में सीमो बन जाना प्रमोट होकर एसपी बन जाना वो कुछ भी हो सकता वो 19 वर्ष प्लस जो जो इनकी अंतरदशाएं हैं हर ग्रहों के अंदर वो आपने रेजर्व कर लिया बड़ी बात है 24 घंटे का 19 परसेंट सोच लो सनी की हिस्से में हम दोस्ती करा दिये दे दिया 19 परसेंट बड़ी बात है तो उमेद करते हैं सनी से दोस्ती आपको पसंद आई होगी आपके एस्टो फ्रेंड को अब आप अनुमत दीजेगा लेकिन आपको फिर से आगाह कर दे कि आगामी 9 सितंबर तक आप हमसे गाजियाबाद ने मिल सकते हैं या टेलिफोनी कंसल्टेंसी ले सकते हैं जिसमें भी इससे 22 दिन का वेटिंग चल रहा है अनुमत चाहेंगे मुहबत बनाए रखिएगा थैंक यू सो मच नमस्कार स्विकिष्णा से राते हैं और हाँ गयाजी वाला अनुष्ठान बात कर लीजेगा नमबर आपके सामने हैं बाई